कर्नाटक विधानसभा चुनाव को लेकर माहौल अब और गर्मा चुका है, क्योंकि कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में हिंदू संगठन बजरंग दल को बैन करने की बात कही है। यही नहीं, कांग्रेस द्वारा पीएफआई के साथ साथ बजरंग दल को तौला भी गया है। कांग्रेस ने कहा है कि अगर कर्नाटक में उनकी सरकार बनती है तो वो सबसे पहले पीएफआई जैसे ही बजरंग दल को भी बैन करेगी, जिससे अब भाजपा सहित हिंदू धर्म से जुड़े लोग और बजरंग दल जमकर कांग्रेस का विरोध कर रही है। बजरंग दल पर बैन लगाने की बात कांग्रेस द्वारा मैनिफेस्टो में करना ये उसी प्लानिंग का हिस्सा है जिसकी प्लानिंग कांग्रेस ने केंद्र के सत्ता में रहते हुए हिंदू आतंकवाद और भगवा आतंकवाद की थ्योरी गढ़ने के लिए की थी। लेकिन ये पहली बार नहीं जब कांग्रेस ने हिंदू संगठन को बैन करने की बात कही हो। आज से सालों पहले यानी कि चार फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को कांग्रेस द्वारा आर एस एस पर भी प्रतिबंध लगाया गया था। कर्नाटक विधानसभा चुनाव में अचानक बजरंग दल का चर्चा क्यों होने लगा, चलिए आपको पूरी खबर बताते हैं। कांग्रेस कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए मंगलवार को घोषणा पत्र जारी की थी, जिसमें उसने वादा किया है कि प्रदेश में जाति और धर्म के आधार पर नफरत फैलाने वाले बजरंग दल को बैन कर दिया जाएगा। बिल्कुल वैसे ही जिस तरीके से पीएफआई को केंद्र सरकार के द्वारा बैन किया गया। भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया कि कांग्रेस का वादा भगवान हनुमान का अपमान है। कांग्रेस की इस वादे पर पूरे देश से अलग अलग प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। बजरंग दल को लेकर काफी चर्चा है। ऐसे में ये जानना भी जरूरी है कि बजरंग दल की स्थापना कब हुई और इस संगठन का उद्देश्य आखिरकार क्या है जो कांग्रेस इसके पीछे हाथ धोकर पड़ चुकी है। एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को उत्तर प्रदेश में शोभा यात्रा के रूप में बजरंग दल की शुरुआत हुई थी। विश्व हिंदू परिषद की पहली धर्म सांसद में मंदिर आंदोलन की शुरुआत के साथ ही राम जानकी रथ यात्रा के नाम से नियमित रूप से इस शोभा यात्रा को निकालने की शुरुआत हुई। इसका मकसद था लोगों को हिंदुत्व के बारे में अधिक से अधिक बताया जाए, ताकि देश की एक बड़ी आबादी वाला समूह अपने धर्म को और भी ज्यादा करीब से जान सके। कुछ समय में ही बजरंग दल ने लोगों को प्रभावित किया, जिससे कुछ समय के भीतर ही बजरंग दल से युवा साधु संत जुड़ते गए। बजरंग दल विश्व हिंदू परिषद का यूथ विंग भी कहा जाता है। अब अगर हम किसी भी संगठन को या किसी भी अन्य चीज को बैन करने की बात कहते हैं तो उसके पीछे एक ठोस कारण होना चाहिए कि उस चीज को बैन किया जा सके। लेकिन बजरंग दल को बैन करने का अभी कोई ऐसा ठोस कारण नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि बजरंग दल और पीएफआई के बीच जमीन आसमान का फर्क है। बजरंग दल का उद्देश्य किसी भी ऐसे गैर कानूनी गतिविधि को बढ़ावा देना नहीं है जिससे देश को किसी भी प्रकार का नुकसान हो, बल्कि उनका उद्देश्य है भारत से लव जिहाद, गौ हत्या और दूसरी धर्मांतरण जैसी गतिविधियों को पूरी तरह से भारत से समाप्त किया जाने पर आधारित है। बजरंग दल अपने काम का विस्तार देने के लिए देश के मंदिरों में साप्ताहिक मिलन कार्यक्रम का आयोजन भी करती है, जो कानूनी रूप से उनका हक है। युवाओं को शारीरिक रूप से मजबूत बनाने के लिए बजरंग दल अखाड़े और खेल प्रतियोगिताओं का भी आयोजन करती है। बजरंग दल अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण को लेकर सबसे आगे खड़ी नजर आई थी। इसी कारण बजरंग दल की छवि हिंदू समर्थन के रूप में सामने आ रही है। अब वही अगर बात पीएफआई यानी कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की करें तो भारत सरकार ने पहले ही पांच सालों के लिए इस पर बैन लगा दिया है और इसे बैन करने के पीछे कई बड़ी वजहें हैं, जिसमें से कुछ वजहें हम आपको बता देते हैं। आतंकी संगठनों के संबंध। पीएफआई का संबंध अंतर्राष्ट्रीय आतंकी संगठनों से रहा है, जिसमें आईएसआईएस और जमात उल मुजाहिदीन जैसे संगठन शामिल हैं। पीएफआई के कार्यकर्ताओं पर तेरह सौ से भी ज्यादा मुकदमे दर्ज किए गए थे। बाहर देशों से इनको फंडिंग भी होती थी, जिसमें सारे वित्तीय कानूनों की धज्जियां उड़ाते हुए पीएफआई और उससे संबंधित एजेंसियों को लगातार देश और विदेशों से पैसे मिलते रहते थे, जिसका उपयोग वो देश विरोधी गतिविधियां चलाने के लिए करते थे। पांच सौ से ज्यादा संदिग्ध खाते पीएफआई के बरामद किए गए, जिसके जरिए पीएफआई को फंड किया जाता था। ऐसी और भी कई वजहें हैं जिसकी वजह से केंद्र को पीएफआई पर सुरक्षा को मद्देनजर में रखते हुए पांच साल के लिए बैन करना पड़ा। बजरंग दल का ना तो कोई ऐसी गतिविधि में नाम है और ना ही बजरंग दल ऐसी गतिविधि का समर्थन करता है। अगर बजरंग दल से कांग्रेस को इतना ही खतरा महसूस होता था तो इतने साल कांग्रेस ने देश पर राज किया, तब क्यों नहीं उसके द्वारा बजरंग दल को बैन किया गया। बजरंग दल आज या कल या परसों का गठित संगठन नहीं है। बजरंग दल का गठन तो सालों पहले उन्नीस सौ चौरासी यानी कि उन्नीस सौ चौरासी में ही गठित हो गया था। कांग्रेस की विचारधारा शुरू से ही हिंदू विरोधी रही है और वो इसी विचारधारा को अपना सहारा बनाकर कर्नाटक में जीत हासिल करना चाहती है। कर्नाटक में दस मई दो हज़ार तेईस को विधानसभा चुनाव होने को हैं, इसीलिए जब तक चुनाव ना हो जाए तब तक तमाम तरह की बातें होती रहेंगी और तमाम तरह की घोषणाएं भी होती रहेंगी। लेकिन देखना यह होगा कि उनमें से कितनी घोषणाओं पर कांग्रेस सरकार खरी उतरती है, अगर कांग्रेस की सरकार बन जाती है तो। तब तक के लिए नमस्कार और आप देखते रहिए O News हिंदी।